दोस्तों मैं शुक्ला सर और जिन बच जिन पेरेंट्स के बच्चे अभी बोर्ड लिख रहे हैं या फिर अगले साल लिखेंगे, उनको मैं ऐसी पाँच बातें बताता हूँ जो कि आपको ख्याल रखना है जिससे आपके बच्चे का रिज़ल्ट बहुत बेहतरीन आएगा। देखिए, हम सभी अपने जीवन में अगर पढ़े लिखे हैं तो बोर्ड में बैठे हैं। अगर हम अपने पुराने समय को याद करें तो हमारे माता पिता को ये पता भी नहीं होता था कि हमारे बच्चों का बोर्ड है। और बड़े आराम से हम लोग बोर्ड में पास कर लेते थे। मतलब एक प्राकृतिक क्रिया थी। बोर्ड को इतना ज़्यादा हम लोगों ने कॉम्प्लेक्स बना दिया, इतना ज़्यादा उसे, उसकी संरचना को इतना जटिल बना दिया है कि जब भी बोर्ड होता है तो हम दस महीने पहले से ही अलर्ट हो जाते हैं। बच्चा नाइन्थ में आ जाता है तभी, अरे भाई देखो अभी बोर्ड है इसका अगले साल। आप रिश्तेदारों को अपने यहाँ नहीं लाते हैं और किसी का बच्चा अगर बोर्ड लिखने वाला होता है तो अड़ोस पड़ोस के लोगों की भी चिंता बढ़ जाती है कि कितना परसेंट आएगा। याद कीजिए आप अपना परसेंटेज कितना था। शायद आप भूल चुके होंगे कि आपका परसेंटेज कितना है। और अगर आपको कहा जाए कि आज आप अपने टेंथ के सर्टिफिकेट को ला करके हमें दिखाओ तो आप ये भी हो सकता है भूल चुके हैं कि आपका टेंथ का सर्टिफिकेट कहाँ है, लेकिन आप ज़िंदगी को मस्ती में जी रहे हैं। बात यही है, हम किसी भी चीज़ों को जब जटिल बना देते हैं तो मुश्किलें खड़ी हो जाती हैं। सब कुछ वैसा ही है, अभी भी मार्च अप्रैल में ही बोर्ड का एग्ज़ाम होता है, अभी भी लगभग सिलेबस वही है, अभी भी बच्चे पढ़ करके टॉप कर रहे हैं, अभी भी सब कुछ हो रहा है, लेकिन आपने बोर्ड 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 का रिज़ल्ट, बोर्ड का रिज़ल्ट कैसे अच्छा करें, इतना सब कुछ सोचना शुरू कर दिए हैं कि बच्चे परेशान हो गए। अब मैं आज आप लोगों को सिर्फ पाँच चीज़ें बताऊंगा जो आपके घर के माहौल को अच्छा बनाएगा, खुशनुमा बनाएगा और बच्चा भी रिलैक्स फील होगा। और अगर ये वीडियो आप पूरा देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या बताने चाहता हूँ। देखो मेरे दोस्तों, या तो आप खुद बोर्ड लिखने जा रहे हो तो मेरे प्यारे बच्चों, और अगर आप उन बच्चों के माँ बाप हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान से सुनो। पहली बात, हर एक बच्चे की जो काबिलियत है वो अलग-अलग होती है। जैसे देखो, एक बच्चा हिस्ट्री में बहुत अच्छा है, एक केमिस्ट्री में बहुत अच्छा है, एक मैथमेटिक्स में अच्छा है। तो जितने सब्जेक्ट आपको बोर्ड में दिए गए हैं उन सभी में तो आपका बच्चा टॉप नहीं कर सकता, करेक्ट? आप अपने बच्चे की काबिलियत को देखिए कि कौन से सब्जेक्ट में वो अच्छा कर रहा है। जिस सब्जेक्ट में वो अच्छा कर रहा है उसको आप आगे बढ़ाओ, और जिस सब्जेक्ट में उसकी वीकनेस है उसमें थोड़ा सा समय को बढ़ा दो। समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूँ? हर एक सब्जेक्ट में कोई भी बच्चा आउट ऑफ नहीं लेकर के आता, आप किसी भी बोर्ड में चेक कर लीजिए।
जैसे मैथमेटिक्स बच्चा अच्छा कर रहा है, ठीक है, मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस को थोड़ा सा कम करवा दीजिए अभी, और उसकी जगह पर उसका फिज़िक्स देख लीजिए या हिस्ट्री देख लीजिए या इंग्लिश में तैयारी करवाइए। जो वीक सब्जेक्ट है उसे, जनरली क्या होता है, बच्चा वीक सब्जेक्ट से भागने लगता है। तो आपको क्या करना है, जिसमें अच्छे आ रहे हैं उनको दो कैटेगरी बना लीजिए सब्जेक्ट की। एक कैटेगरी जिसमें आपका बच्चा अच्छा ला रहा है या आप अच्छे ला रहे हो, दूसरा एक कैटेगरी जिसमें आप ख़राब ला रहे हो। तो जिसमें आप ख़राब ला रहे हो उसे आप ज़्यादा समय देना शुरू कर दीजिए। एक पहला पॉइंट तो आप समझ चुके होंगे। दूसरी बात मैं बताता हूँ कि आप जैसे रेगुलर स्टडी करते हैं वैसे ही कीजिए, कोई स्पेशल मत कराइए बच्चे से। एक उदाहरण से इस बात को समझ लीजिए। जैसे मान लो कि आप बच्चे को भोर में, काफ़ी लोग भारतीय बच्चों को कहते हैं कि सुबह उठ करके पढ़ो, ज़्यादा दिमाग में जाएगा। अब एक बच्चा रात को देर से सोने की उसमें आदत है और आप उसको चार बजे उठा दिए, अब उसके दिमाग में नींद चलेगी, फिजिक्स मैथ नहीं चलेगा। ये याद रखना। आपके डर से वो बैठ भी जाएगा, थोड़ी देर पढ़ भी लेगा, लेकिन उसका दिमाग नहीं चलेगा। अगर उसी बच्चे को आप रात को पढ़ा दीजिए और बोलो कि हाँ आराम से सो करके उठो जैसे उठते हो, तो वो दिन भर फ्रेश भी फील करेगा और अच्छा रहेगा। मेरे कहने का मतलब यही है दोस्तों कि आप अपने बच्चे का जो रूटीन सेट किया हुआ है शुरू से ही, उसी फ्रेम में रह करके काम कीजिए। उससे अलग नया कुछ शेड्यूल बनाओगे लास्ट मंथ पर तो मुश्किल होगी बच्चे के लिए, कंसंट्रेशन टूटेगा, चिड़चिड़ा हो जाएगा, गुस्सा करेगा, दिन भर नहीं पढ़ पाएगा, तो रिजल्ट खराब होगा। पहली बात हमारी याद रखिएगा, अच्छे सब्जेक्ट जो उसके हैं उसका और ख़राब सब्जेक्ट का कैटेगरी बना लीजिए, जिसमें कम रिजल्ट आ रहे हैं उसे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दीजिए, जिसमें ज़्यादा आ रहे हैं उनमें थोड़ा सा रिवीजन बढ़ाइए। दिस इज सेकेंड वन. जो रूटीन चलती आ रही है उसको आप चलाते रहिए, उसमें कोई परिवर्तन मत कीजिए, बस उसके टाइम को पूरा का पूरा यूटिलाइज कीजिए। अगर अब हम थर्ड पॉइंट पर आते हैं तो हम बात करेंगे जितना हो सके बच्चे को पेपर लिखवाइए। जितना बच्चों आप लोग पेपर लिखोगे, या अगर माँ बाप हैं बच्चों के तो मैं उनसे फिर से हम्बल रिक्वेस्ट कर दूँ दोस्तों, जितना पेपर आप लिखवाएंगे बच्चे में करेक्शन उतना ही अच्छा आता रहेगा। और हर एक पेपर में उसे सिखाओ कि देखो यहाँ ये गलती किए थे इसे रोकना है, यहाँ ये गलती किए थे इसे रोकना है, तो बार बार बच्चे के माइंड में वो जाएगा तो अच्छा होगा। तो अड़ोस पड़ोस के जितने स्कूल्स कॉलेजेस हैं उनके पेपर आप ले लीजिए, उन सभी पेपर्स को बार बार प्रैक्टिस करवाइए। नहीं तो मॉक टेस्ट के पेपर भी आते हैं मार्केट में, आप उसे भी ले सकते हो और वो भी पेपर आपका काफ़ी अच्छा काम करेगा। ठीक है, तो ये तीन बातें मैंने आपको बता दी और अब मैं चौथी बात बताता हूँ। देखिए, आपके बच्चे का हॉल टिकट मिल चुका है, टाइम टेबल आ चुका है, फिर भी उसको आप एक बार जा कर के स्कूल में क्रॉस चेक कर लीजिए। टाइम टेबल और हॉल टिकट का ज़ेरॉक्स बना करके आप कई लोगों को दे दीजिए, क्योंकि कई बार कुछ ऐसे बच्चों को हमने देखा है जिनका हॉल टिकट खो जाता है, टाइम टेबल सही नहीं रहता, क्रॉस चेकिंग नहीं करते हैं, तो ये एक मुश्किल आती है। तो मैं आपको कहता हूँ कि पहले से ही जो भी हॉल टिकट है उसका, उसके दो तीन कॉपी बना लीजिए, अटेस्ट करा लीजिए प्रिंसिपल से, अपने पास रख लीजिए। इन केस अगर आपका पहला हॉल टिकट खो भी जाता है तो आपके बच्चे को परेशानी नहीं होगी, क्योंकि आपके पास दूसरा हॉल टिकट होगा। जो भी आपको टाइम टेबल मिला है उसका डेट और उसका सब्जेक्ट टैली करके आप अच्छे से कैलेंडर में लिख सकते हो या उसके दो कॉपी ले सकते हो। एक ऐसी जगह पे आप चिपका दीजिए जहाँ पे सबको दिखाई दे। आप अपने घर के एक ऐसे कोने को चुनिए जहाँ पे सबका नज़र जाता है, बच्चे का भी, आप लोगों का भी। उसके दोस्तों से और स्कूल के टीचरों से एक क्रॉस चेक कर लीजिए कि इस दिन पर यही एग्ज़ाम है कि नहीं। कई बार मैंने ऐसा देखा है, एग्ज़ाम होने वाला है हिस्ट्री का और बच्चा पढ़ करके आ जाता है जियोग्राफी, या फिर मैथ का एग्ज़ाम है, बच्चे को पता नहीं, वो साइंस पढ़ के आ गया। ऐसे भी केसेस हम लोगों के सामने आते हैं, इसलिए मैं आपको इतला कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप एक बार क्रॉस चेक करके सिस्टमेटिक लिख लीजिएगा। और ये हुई हमारी चार बातें, और अब आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट बातें। एक कागज़ का निर्जीव टुकड़ा एक जीवित इंसान का पहचान नहीं हो सकता। समझ गए मैं क्या कहता हूँ? A non-living things paper is not present character of living things. किसी जिंदा वस्तु का पूरा लक्षण, पूरी चीज़ें एक निर्जीव वस्तु अर्थात मार्कशीट जिसे आप लोग कहते हो, अंकपत्र जिसे कहते हो, वो नहीं हो सकता। इसीलिए रिजल्ट जो भी आए उसे स्वीकार करके अगले स्टेप पर जाइए, क्योंकि रिज़ल्ट कुछ मायने नहीं रखता है। काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनके पास कोई रिज़ल्ट नहीं है और वो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल हैं। शुक्रिया, आपने पूरा हमारा वीडियो देखा। कोशिश करेंगे आपको पसंद आएगा। हो सके तो आप लाइक और कमेंट दीजिए, लोगों में ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि बोर्ड का प्रेशर जो है बच्चों में रिड्यूस करना है, हमारी भी जिम्मेदारी है और आपकी भी जिम्मेदारी है। धन्यवाद, शुक्रिया।